प्रग्या ठाकूर के खिलाफ एक हुए सिहोर के पत्रकार भुपाल सांसत प्रग्या ठाकूर ने पत्रकारों को बहिमान कहा सिहोर पत्रकारों ने सांसत द्वारा अपमानित करने के कारण सिहोर SDN को सांसत पर कारवाई करने को लेकर अपन दिया और भुपाल सांसत वाद मुर्दाबाद के नारे लगाया पूर्व में कुछ दिन पहले सिहोर के पत्रकारों ने प्रग्या ठाकूर को सिहोर में उस समय बेनकाब कर दिया था इसमें की पत्रकार द्वारा पूछा गया था कि आप चुनाव जीती तपस दिखाई नहीं दी चुनाव से पहले तो आपने सिहोर बुपाल श्वेत्र की जनता से बड़े-बड़े वादी किये थी इस पर प्रग्या ठाकूर ने पत्रकारों से बोला था मैंने संसच चुनाव इसलिए नहीं लड़ा कि मैं शहर में जाडू लगाउं और गाउ में शोचले साफ करूं सिहोर के पत्रकारों ने इस बयान को पड़े जोड़ शो से उठाय था जिस पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी सहीद जन्तापार्टी के बड़े निताओं ने प्रग्या ठाकूर से रड़ास होकर मेडिया के सामने ना बोलने की नसीयद्धी थी 17 सितंबर को भोपाल सांसर सिहोर के पसिद्ध चिंतामणी गनेश मंदिर आई थी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी के जन्म दिन पर उनके उज्जोल भविश्व के लिए पूचा अर्चना करने उसे दोरान पत्रकारों के सवालों के जवाब में बोला सारे पत्रकार बहिमान है एक भी इमान दार निए आम बोल रहे हैं तुम सुनो तुमारी तारी जितने भी मीडिया के सिहोर के मीडिया वाले हैं सब बहिमान